Dear parents and my dear students, आप सभी को मेरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ इस पेंडेमिक के टाइम पर आप सभी स्वस्थ हैं। अपने इस वीडियो में मैं सबसे पहले एक अपील करता हूँ कि आप सभी कोरोना सेफ्टी मेजर्स का सख्ती से पालन करें। घर से बाहर निकलने से पहले मास्क पहनें, फिज़िकल डिस्टेंसिंग का पालन करें। इस बात का खास ध्यान रखें कि किसी भी ऐसे आदमी से जिस पर शक हो उससे दूरी बनाकर रखें, खास दूरी बनाकर रखें। ख़ास तौर पर हमारे जैसे एरिया में मास्क पहनने की आदत लोग छोड़ते जा रहे हैं, जो कि बहुत ख़तरनाक है। और आप ये देख भी रहे हैं कि केसेस पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसलिए इस समय सावधानी और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। अब मैं बात करूंगा बच्चों की पढ़ाई के बारे में, स्कूल के बारे में, ऑनलाइन क्लासेस के बारे में और एक इंपॉर्टेंट Announcement भी करने जा रहा हूँ। देखिए, कोविड नाइन्टीन के टाइम पर ऑनलाइन स्टडीज़ ही सबसे बेहतर विकल्प है और पूरे विश्व में इसी विकल्प को आजमाया जा रहा है, इस्तेमाल किया जा रहा है। ज़रूरत है कि सभी बच्चे ईमानदारी से अपनी क्लासेस को, ऑनलाइन क्लासेस को अटेंड करें और अपनी ज़िम्मेदारी को समझें, सेल्फ स्टडी भी करें और मोबाइल का गलत उपयोग करने से बचें। इस सत्र के छः बहुत ही महत्वपूर्ण महीने निकल चुके हैं। बच्चों के पहले ओरल टेस्ट और यूनिट टेस्ट भी हो चुके हैं और अगले महीने की शुरुआत में बच्चों के हाफ ईयरली एग्जाम्स भी शुरू हो जाएंगे। पर काफ़ी पेरेंट्स ऐसे हैं जो कुछ कारणों से अपने बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस अटेंड नहीं करा रहे हैं। हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चे का एक साल ख़राब हो। इस बात का ध्यान रहे कि अगर बच्चा ऑनलाइन पढ़ाई जारी रखता है, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स देता है, तो वह पढ़ाई के टच में रहेगा, अपनी लाइफ में आगे बढ़ेगा और उसका एक बहुत ही ज़रूरी एक साल ख़राब होने से बच जाएगा। जबकि ऑनलाइन क्लासेस अटेंड ना करने वाले बच्चों का एक बहुत ही कीमती साल ख़राब तो होगा ही, साथ में वह पढ़ाई से भी बहुत दूर हो जाएगा और इसके दुष्परिणाम जो हैं वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग होंगे, दूरगामी होंगे। मेरा ख़ास तौर पर उन पेरेंट्स से निवेदन है कि वो अपने बच्चे का एक साल ख़राब ना करें। हम उनको एक आखिरी मौका देते हैं कि वो क्लास टीचर को स्पेशल रिक्वेस्ट करें कि उनको वो क्लासेस अटेंड करने का मौका दें और अपने सब्जेक्ट टीचर से भी रिक्वेस्ट करें। सब्जेक्ट टीचर्स आपकी अपने लेवल पर अपने लेवल पर जाकर सब्जेक्ट टीचर्स सभी बच्चों के ओरल टेस्ट और यूनिट टेस्ट कंडक्ट कराएंगे और उनके मार्क्स लगाएंगे। यह जानते हुए भी कि इस साल हमने फ़ीस में कोई बढ़ोतरी नहीं की है, अभी आपसे हम कोई एनुअल चार्जेस नहीं ले रहे हैं, स्कूल से ड्रॉप आउट्स भी काफ़ी संख्या में हुए हैं और स्कूल बहुत बुरे आर्थिक दौर से गुजर रहा है। फिर भी हमारे स्कूल के मैनेजमेंट ने अपने पेरेंट्स को राहत देते हुए, उनकी आर्थिक स्थिति को समझते हुए यह निर्णय लिया है कि सभी बच्चों को एक महीने की फ़ीस माफ़ी दी जाए। जो भी पेरेंट्स 30 सितंबर तक 30 सितंबर तक का टाइम सबको दिया जा रहा है कि टिल डेट के ड्यूज़ क्लियर कराते हैं, उन सभी को ये फैसिलिटी प्राप्त होगी कि उनकी बच्चों की एक महीने की फ़ीस माफ़ कर दी जाएगी।
मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आने वाले महीनों में भी आप अपनी फ़ीस समय पर टाइम टू टाइम जमा कराते रहें। हमने अपनी तरफ से जो हो सकता था, जायज़ हो सकता था, वो किया है, और ताकि हमारे स्कूल से जुड़े एम्प्लॉयज़, टीचर्स के घर भी चलते रहें, वो भी आर्थिक रूप से स्कूल पर निर्भर हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरी इस बात को आप अच्छे से समझें। ये जानना इम्पोर्टेंट है कि ये जो डिसीजन है ये स्कूल मैनेजमेंट ने अपने लेवल पर लिया है, ये कोई दिल्ली गवर्नमेंट या डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन या किसी कोर्ट का ऑर्डर नहीं है। ये स्कूल प्रबंधन ने अपने पेरेंट्स को समझते हुए, उनके हालात को समझते हुए निर्णय लिया है। हमारा प्रयास है कि किसी भी बच्चे का एक साल ख़राब ना हो, सभी हाफ ईयरली एग्ज़ाम्स में हिस्सा लें और कोई भी बच्चा ऑनलाइन क्लासेस को मिस ना करे। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसके लिए पेरेंट्स भी अपने अपने ही लेवल पर बच्चों के लिए अरेंजमेंट्स करें, बच्चों के लिए ज़रूरी प्रबंध करें कि वो ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर पाएँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि विद्यालय प्रबंधन के इस निर्णय से पेरेंट्स को निश्चित तौर पर राहत मिलेगी और मेरी बताई हुई बातों पर आप पूरा ध्यान देंगे। आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, जीवन में सदा आगे बढ़ते रहें। मास्क लगाकर रखें और फिजिकल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करें। इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देता हूं और उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो से आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आगे भी हम टच में रहेंगे। Thank you so much. धन्यवाद।